नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि नेक्स प्रो टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है Nexpro Tablet को कैसे लेना चाहिए और Nexpro Tablet की वज़से क्या side effects हो सकते हैं Nexpro Tablet पेट में उत्पन होने वाले acid की मातरा को कम करती है Nexpro Tablet का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बदहजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर Nexpro Tablet का उपयोग किया जाता है Nexpro Tablet को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ, दवाओं की वज़ह से होने वाले Side Effects को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन Side Effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Nexpro Tablet को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य Side Effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़ह से ये Side Effects ना हो इसलिए आपका Dr. Nexpro Tablet को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेनी की सलाह दे सकता है इसके अलावा Nexpro Tablet का उप्योग कुछ Medical Conditions जैसे Gastric Alcen, Acid Reflux और Jolinger-Ellison Syndrome को Treat करने के लिए भी किया जाता है Jolinger-Ellison Syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में Acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है Nexpro एक Brand Name है Nexpro Tablet के अंदर Salt Composition इसो में प्राजोर होता है Nexpro Tablet 20Mg वर 40Mg की Strength में Available है अब हम दिसकस करेंगे की Nexpro Tablet को कैसे लेना Recommended होता है 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरुआत में Nexpro 20Mg Tablet को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं लेकिन बाद में जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर Nexpro 40Mg Tablet को भी दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला दे सकते हैं Nexpro Tablet को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि Nexpro Tablet की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में Nexpro Tablet की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Next Pro Tablet की वज़ा से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्ध, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन, सिरदर्ध, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा Next Pro Tablet की वज़ा से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती हैं. लंबे समय तक Next Pro Tablet का सेवन करने से यानि कई महिनों या कई सालों तक Next Pro Tablet को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B 12, कैल्शियम, आइरन और मैगनीशियम की कमी हो सकती हैं. इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Next Pro Tablet को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए. लंबे समय तक या दिन में कई बार Next Pro Tablet को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है. Next Pro Tablet की वज़़ से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है. जब Next Pro Tablet का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए. अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Next Pro Tablet को ले रहे हैं, तो आपको कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए. ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए. और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धुप में बैठना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं नेक्स प्रो टैबलेट को ले सकती है या नहीं. वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए नेक्स प्रो टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है. लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को नेक्स प्रो टैबलेट को लेने की सला दे सकता है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना प्रेगनेट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को नेक्स प्रो टैबलेट को नहीं लेना चाहिए.